नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हो? उम्मीद है आप सभी अच्छे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे हैं। आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी मैथमेटिक्स वर्कशीट जो कि है 130 और इसमें आज हम क्या पढ़ेंगे? To find half, one third and one fourth of a whole. आधा, एक तिहाई और एक चौथाई हिस्सा हम आज पढ़ेंगे। बेसिकली आप इसे कह सकते हैं कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो है भिन्न, ठीक है, या इंग्लिश में हम इसे फ्रैक्शन कहते हैं, ठीक है। तो वर्कशीट शुरू करने से पहले आप अपनी क्लास लिखेंगे, क्लास के साथ अपना section A B C D जो भी आपका होगा, डेट लिखेंगे टेन दिसंबर 2021, आपका नाम और आपकी टीचर का नाम लिखेंगे और उसके बाद ये वर्कशीट शुरू कर देंगे। तो ये शुरू करते हैं आपकी वर्कशीट। चॉकलेट के हिस्से। अमन और तारा भाई बहन हैं, उनके पिताजी उनके लिए कुछ चॉकलेट लाए हैं। हर चॉकलेट अलग अलग आकार की है। पिताजी ने कहा, दोनों बच्चे चॉकलेट को बराबर बराबर बांट कर खाना। अमन ने हर एक चॉकलेट को नीचे दिए गए तरीकों से बांटा है। तारा को चॉकलेट के हिस्से बराबर नहीं लगे। आप भी चॉकलेट के चित्र देखकर पता लगाइए कि अमन ने कौन सी चॉकलेट दो बराबर हिस्सों में बांटी है और कौन सी नहीं। सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। देखिए आपको चॉकलेट के साइज दिख रहे हैं, एक बना हुआ है सर्कल, दूसरा ट्रायंगल, तीसरा रेक्टेंगल और ये लास्ट वाला हार्ट शेप या पान की शेप का बना हुआ है। तो इन्हें सही सही तरीके से, सही तरीका है इन्हें बांटने का, जो कि मैं ऊपर आपको दिखा देती हूँ एक बार। बीच में से आधा कर दिया। ट्रायंगल को भी हम बीच में से आधा कर सकते हैं या फिर हम इसे साइड से भी आधा कर सकते हैं, ठीक है। ये इस तरीके से भी आधा हो सकता है। रेक्टेंगल को आधा करने का जो तरीका है वो दो हो सकते हैं, एक इस तरीके से आधा किया जा सकता है और दूसरा इस तरीके से आधा किया जा सकता है, ठीक है। अभी जो पान शेप है हमारा या दिल की शेप का जो है, इसे हम बीच से अगर आधा करेंगे तभी आधा कंसिडर किया जाएगा, ठीक है। तो हम देखते हैं कि किसमें किस तरीके से किया गया है। इसमें देखिए बीच में से नहीं है, ये जो नीला वाला हिस्सा ये छोटा और गुलाई वाला हिस्सा बड़ा है, तो इसके बराबर हिस्से नहीं हैं। अब ये त्रिभुज जैसी जो शेप की चॉकलेट थी, इसमें चाहे हम इस कुन्ने से करें, इस साइड से या इस साइड से, तो ये बराबर हिस्से हैं। देखिए ये भी बीच में जा रहा है, यहाँ से करेंगे तो वही बीच में आएगा और यहाँ से करेंगे वही बीच में आएगा, तो इसके बराबर हिस्से। लेकिन रेक्टेंगल के मैंने कौन से दो तरीके बताए थे, एक तरीका ये भी हो सकता है कि इसे इस तरीके से आधा बांटा जाए या ऐसे, पर ये कैसे बांटा गया है, इतने हिस्से से बांटा गया है, यानी कि इसके हिस्से बराबर नहीं है। और इस पान की शेप को सही बांटने का तरीका यही है, तो ये इन्होंने ऐसे बांटा तो ये आधा हिस्सा नहीं है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि जो दूसरे नंबर की चॉकलेट है उसको ही सिर्फ आधा आधा बांटा गया, बाकी तीनों चॉकलेटें थोड़ी कम और ज़्यादा के हिस्से में बटी हुई हैं, ठीक है। अब आगे देखें क्या है।
क्या आप चॉकलेट को बराबर, दो बराबर हिस्सों में बांटकर दिखा सकते हैं? हाँ बिल्कुल दिखा सकते हैं। देखिए, इसे हम इस तरीके से बांटेंगे तो आसानी रहेगी इसे बराबर हिस्सों में बांटने में, ठीक है? इसे भी हम इस तरीके से बांटेंगे तो ये आसान हम्म, इस सॉरी इस साइड से इस साइड तक मिला देंगे तो ये बराबर हिस्सों में बढ़ जाएगी। और इसे हम बीच में से मिला देंगे, बीच में से मिलाएँगे इस तरीके से तो ये भी आधे हिस्सों में बढ़ जाएगी। आप स्केल रखकर सीधा पॉइंट करके इसको ड्रॉ कर देना, ठीक है, इस तरीके से। अब हमें ये आप भी जाने दिया गया है कुछ, जैसे देखिए, जब हम किसी एक चीज़ या चीज़ों के समूह को दो बराबर हिस्सों में बांटते हैं तो एक हिस्सा पूरे हिस्से का आधा कहलाता है, ठीक है। इसे गणितीय भाषा में एक बटे दो लिखा जाता है, यानी कि वन बाय टू लिखते हैं। जब हम किसी एक चीज़ या चीज़ों के एक समूह को चार बराबर हिस्सों में बांटते हैं तो एक हिस्सा पूरे हिस्से का एक चौथाई यानी कि वन फोर्थ और क्वार्टर कहलाता है, यानी कि वन बाय फोर्थ। इस तरीके से इसको हम गणितीय भाषा में लिखते हैं, जो कि यहाँ दिखाया गया है। एक, दो, तीन, चार हिस्से हो गए, यहाँ पर एक, दो हिस्से। अगला देखिए, जब हम किसी एक चीज़ या चीज़ों के एक समूह को तीन बराबर हिस्सों में बांटते हैं तो एक हिस्सा पूरे हिस्से का एक तिहाई कहलाता है। यहाँ पर भी एक, दो, तीन हिस्से हो गए और यानी कि वन थर्ड हो गया और उसको हम वन बाय थ्री लिखते हैं, ठीक है। तो जब हम आधा बांटते हैं तो वन बाय टू, जब हम चार हिस्से करते हैं तो वन बाय फोर और जब हम तीन हिस्से करते हैं तो वन बाय थ्री या एक बटे दो, एक बटे चार और एक बटे तीन, ठीक है। चलिए अब अगला देखें। अमन और तारा के दो मित्र भी उसी समय घर आ गए। पिताजी ने कुछ और चॉक चॉकलेट निकालकर तारा को दी और कहा कि इन्हें आप चार बराबर हिस्सों में बांट कर खाना। आप भी चॉकलेट को चार बराबर हिस्सों में बांटने में तारा की मदद कीजिए। और नीचे दिखाए अनुसार लिखिए। चार हिस्सों में बांटना है, जब हम चार हिस्सों में बांटते हैं तो हम क्या लिखते हैं, एक बटे चार या वन फोर्थ है या एक चौथाई। तो इस सर्कल वाली को काटा तो एक बटे चार, एक बटे चार, एक बटे चार, एक बटे चार इसलिए लिखा क्योंकि हर किसी को कितनी मिल रही है, एक चॉकलेट मिल रही है और टोटल हिस्से कितने हैं, चार। तो चार लोगों को एक एक मिल जाएगी। तो इसके चार हिस्सों को अगर हम जोड़ देते हैं तो ये पूरे एक बन जाएगी, है ना, ठीक है। अब आगे इसको जरा हम सॉल्व करते हैं। अब ये सर्कल है, इसको हम किस तरीके से कर सकते हैं, इसको हम उसी तरीके से डिवाइड करेंगे और इसे कैसे लिखेंगे, एक बटे दो, सॉरी एक बटे चार, एक बटे चार, एक बटे चार, वन बाय फोर्थ। इसे हम इस तरीके से बांटेंगे और ये भी लिखेंगे one by four, one by four, one by four और वन बाय फोर। इसे हम दो तरीके से बांट सकते हैं, या तो हम डायगनली बांट दें या हम इसे डायगनली इस तरीके से बांट दें तो भी चार हिस्से बराबर होंगे। और अगर हम ऐसे नहीं बांटना चाहते तो हम इसे ऐसे वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल भी बांट सकते हैं, ठीक है।
तो अगर हम ऐसे बांटते तो भी हम एक बटे चार लिखेंगे, एक बटे चार, एक बटे चार और एक बटे चार, ठीक है? इसे सीधा बांटेंगे तो ये बराबर के चार हिस्से बनते हैं, ठीक है? अब आगे देखिए, तारा ने चॉकलेट के चार बराबर हिस्से कर दिए, सभी ने चॉकलेट का एक चौथाई भाग खा लिया। अब एक चॉकलेट और बच गई। तारा जब उसे चार बराबर हिस्सों में बांट रही थी, तारा जब उसे चार बराबर हिस्सों में बांट रही थी, तभी अमन ने कहा कि उसे और चॉकलेट नहीं खानी। अब तारा को चॉकलेट के तीन बराबर हिस्से करने थे। तारा ने चॉकलेट को इस प्रकार से तीन हिस्सों में बांट दिया। देखिए, उसने किस तरीके से बांटा, इस तरीके से बांट दिया, एक बटे तीन, एक बटे तीन, एक बटे तीन, यानी कि क्योंकि तीन लोगों को ही खानी थी तो उसने तीन बराबर हिस्से उसके कर दिए। अब तीनों हिस्सों को चॉकलेट का, अब तीनों बच्चों को चॉकलेट का एक बटे तीन भाग यानी एक तिहाई भाग मिल गया। ठीक है, तो अभिभावकों आपके लिए ये सजेशन है कि आप ऐसी कुछ चीज़ों को ड्रॉ करें या कुछ चीज़ें ऐसी लाएं और बच्चों को दें जिसे वो अलग-अलग हिस्सों में बांटें, जैसे एक, एक बटे दो आधे में, एक तिहाई में और एक चौथाई में, ठीक है, ताकि उन्हें ये जो कॉन्सेप्ट है बंटवा बांटने वाला वो समझ में आ जाए। तो उम्मीद है आपके लिए वर्कशीट यूज़फुल रही होगी। अगर यूज़फुल रही है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।